प्रेज लॉर्ड आप सबको। आइए आज का वचन करते हैं शुरू। प्रेरितों के काम बारह अध्याय और उसका सातवीं आयत मैं पढ़ूंगा। तो देखो, प्रभु का एक स्वर्गदूत आ खड़ा हुआ और उस कोठरी में ज्योति चमकी और उसने पतरस की पसली पर हाथ मारा और उसे जगाया और कहा, उठ, जल्दी कर। और उसके हाथों से जंजीर खुल गई, खुल पड़ी। तब स्वर्गदूत ने कहा, कमर कम कमर बांध और अपने जूते पहन ले। और वैसा ही किया। फिर उसने उससे कहा कि अपने वस्त्र भी पहनकर मेरे पीछे हो ले। पढ़े गए वचन पे प्रभु आशीष करे और हमसे बात करे। आइए हम प्रार्थना करते हैं। प्यारे प्रभु जी, धन्यवाद, स्तुति और बड़ाई के साथ आपके चरणों में आके झुक जाके धन्य प्रणाम करते हैं। समय दिया, धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। मुझे भी प्रभु जी आपकी पवित्र आत्मा से भरे प्रभु जी, मेरे मुंह के अंदर प्रभु जी आपके वचनों को भरे प्रभु जी। जो भरा गया वचन है प्रभु जी, इसके ऊपर आशीष करे, अनेक लोगों को आशीष दे और प्रभु जी हम सब की प्रभु जी कमी घटियों को पूरा करे। हमसे प्रभु जी आप बात करें। ये समय को प्रभु जी आपके हाथों में सौंप देते हुए प्रार्थना विनती को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। यहाँ पे प्रेरितों के काम बारह अध्याय और सात और आठ। तो देखो, प्रभु का एक स्वर्गदूत आ खड़ा हुआ और कोठरी में ज्योति चमकी और उसने पतरस की पसली पर हाथ मारा और उसे जगाया और कहा कि जल्दी कर। उसके हाथों में से जंजीरें खुल गई। तब स्वर्गदूत ने कहा, कमर बांध और अपने जूते पहन ले। वैसा ही किया। फिर उसने उससे कहा कि अपने वस्त्र भी पहन ले। हमने जो वचन पढ़ा है प्रेरितों के काम, आज हम प्रेरितों के काम बारह अध्याय एक से लेके उसकी सत्रहवीं आयत तक ध्यान करने वाले हैं पतरस के बारे में। यहाँ पे पतरस बंदीगृह में है और गहरी नींद में सोया हुआ है और वहाँ पे एक ज्योति चमकती है, लेकिन स्वर्गदूत आके उसे उठाता है, लेकिन पतरस उठता नहीं है, सोया है। फिर फिर से स्वर्गदूत ने उसकी पसरी के ऊपर मारा और फिर पतरस उठा और पतरस से कहा कि उठो और अपने जूते पहन लो और अपने वस्त्र पहन लो और चलो यहाँ से चलें करके पतरस को कहा और पतरस तैयार हो गया स्वर्गदूत के साथ जाने के लिए। है भाई और बहनों, स्वर्गदूत परमेश्वर ने स्वर्गदूतों को अपने लोगों की रक्षा करने के लिए हमेशा कहीं ना कहीं भेजा है और परमेश्वर जो है अपने लोगों के साथ रहता है, खास करके उन लोगों के साथ जो कि परमेश्वर का काम करते हैं, जो परमेश्वर के चुने हुए हैं, जो परमेश्वर के ने अभिषेक किया है उन्हें, जिन्हें अपना काम करने के लिए। यहाँ पे अगर हम भजन संहिता और 91 में अगर हम पढ़ेंगे तो उसमें 10 अध्याय में लिखा हुआ है, इसलिए कोई विपत्ति तुझ पर ना पड़ेगी और ना कोई दुख तेरे डेरे के निकट आएगा। यहाँ पे वचन में लिखा है कि कोई भी किसी की कोई भी विश्वासी हो या तो प्रभु का दा, प्रभु का दास हो या परमेश्वर के काम करने वाले लोगों के साथ परमेश्वर एक बंधन बांध रहा है और कह रहा है कि कोई भी विपत्ति तुझ पर ना पड़ेगी और ना कोई दुख तेरे निकट आएगा, क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निमित्त आज्ञा देगा, जहां कहीं तू जाएगा वहां पे तेरी रक्षा करेंगे। मतलब कि साफ-साफ है कि हम अगर परमेश्वर के लोग हैं, अगर हम परमेश्वर से उद्धार पाए हुए लोग हैं, अगर हमने परमेश्वर के ऊपर विश्वास किया है, अगर उसके ऊपर वचन के ऊपर विश्वास करते हैं हम, तो हम जहाँ कहीं भी जाएंगे परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को हमारे लिए भेजता है हमारी रक-, रक्षा करने के लिए। वह तो तुझे हाथों हाथ उठा लेगा। अगर पत्थर से कहीं ठेस लग के अगर कभी गिरने का चांस भी है तो परमेश्वर कह रहा है कि मैं अपने दूतों को भेजूंगा और वो तुझे हाथों हाथ उठा लेगा, और ऐसा ना हो कि तेरे पाँव में कहीं पत्थर लगे। हे भाई और बहनों, परमेश्वर, परमेश्वर ने जो वादा किया है वो वादा सच्चा है और उसे परमेश्वर करता भी है। इंसान हमेशा बदल जाता है, लेकिन परमेश्वर का वचन कभी भी नहीं टलने वाला है। वो कल और आज हमेशा एक जैसा रहता है। मगर हमारे जीवनों में कभी-कभी हम भरोसा नहीं कर पाते हैं परमेश्वर के वचन के ऊपर, और पर जब दुख और संकट आता है तो हम क्या करते हैं। है भाई और बहनों, पतरस, जो पतरस जो प्रभु यीशु मसीह के साथ सुसमाचार सुनाने के लिए सहभागी रहा और परमेश्वर, परमेश्वर यीशु मसीह ने पतरस को चुना, बारहों में से एक था वो। जब पतरस, जब परमेश्वर ने पूछा कि मनुष्य के पुत्र के बारे में क्या कहते हैं लोग, तब पतरस एक ही कहता, अकेला कहता है कि तू तो जीवित परमेश्वर का पुत्र है। और परमेश्वर कहते हैं कि तू तो तू तो पतरस है, लेकिन मैं तुझ पर अपनी कलीसिया को बनाऊंगा। हे भाई और बहनों, ये किसी ने बात नहीं की थी, लेकिन पतरस एक फुर्ती वाला इंसान था और वो जानता था कि ये परमेश्वर का सच्चा पुत्र है। पर परमेश्वर के पतरस ये भी कहता है प्रभु यीशु मसीह से कि मैं तो आपके लिए बंदीगृह में भी जाने के लिए तैयार हूँ प्रभु जी, मैं तो आपके लिए मरने के लिए भी तैयार हूँ। जब प्रभु यीशु मसीह को पकड़ के लेके जाया जा रहा था, जब तीन बार पतरस ही था जिसने कहा था मैं प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानता। अरे भाई, मैं कह रहा हूँ मैं प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानता, मैं इस इंसान को नहीं जानता हूँ और ना ही ये कौन है मैं ये भी नहीं जानता हूँ। प्रभु यीशु मसीह के बारे में गवाही देने वाला भी पतरस ही था। लेकिन पतरस जब प्रभु यीशु मसीह क्रूस पे चढ़ गए, मारे गए, तीसरे दिन जी उठे, फिर से सबको दिखाई दिए और फिर परमेश्वर जब प्रभु यीशु मसीह जब ऊपर उठा लिए गए, तब पतरस ने गहराई के साथ, सच्चाई के साथ और पवित्र आत्मा से भर के उसने सुसमाचार को बहुतों को सुनाया। परमेश्वर ने पर परमेश्वर ने बारहों को चुना और बारहों में से एक पतरस भी था जो कि कलीसिया का मेन हेड भी कहलाया। और जब पतरस सुसमाचार सुनाता था तो लोग वहीं के वहीं सुसमाचार सुनते थे और जीवन को बदल लेते थे और उसी दिन वो लोग बपतिस्मा लेते थे। और जिनके सर के ऊपर हाथ रख के पतरस प्रार्थना करता था वो सारे के सारे लोग पवित्र आत्मा से भर जाते थे। मगर कुछ लोग यो यहूदी थे जो वहाँ के शास्त्री थे, उन्हें ये सब करना पसंद नहीं था और ना ही वो चाहते थे कि पतरस जो है प्रभु यीशु मसीह का काम को और भी फैलाए और और भी लोग प्रभु यीशु मसीह को जाने। जब जब हम बारह अध्याय में अगर प्रेरितों के काम बारह अध्याय में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्ती से, बहुत ही अद्भुत रीति से परमेश्वर के काम को फैलाया गया है और उसे आगे बढ़ाया गया है। जब हेरोदेस को, हेरोदेस जब कलीसियाँ बननी शुरू हो गई, जब प्रभु यीशु मसीह के ऊपर लोग विश्वास करने लग गए, तब उनके जीवनों में हेरोदेस ने उन कलीसिया के कलीसिया को सताना शुरू किया और कलीसिया को फिर सताना शुरू किया, बंदीगृह में डालना शुरू किया और उसने यूहन्ना के भाई याकूब को भी मार दिया। जब लोगों ने यूहन्ना के भाई याकूब को मार दिया तो यहूदी इसको देख के और भी खुश होते थे। जब हेरोदेस ने फिर पतरस को भी बंदीगृह में डाल दिया और उसे जंजीरों में बांध दिया, हाथों में और पैरों में जंजीरों को जंजीरों में बांध दिया और उसे जेल में लाके खड़ा कर दिया पतरस को। जब पतरस को खड़ा कर दिया, हेरोदेस की जो मानसा थी, जो उसका सोच विचार था, उसने सोचा था कि अब मैंने पतरस को, जो उनका मेन हेड है, मैंने पतरस को पकड़ लिया है और पतरस को अब मैं जब सुबह सुबह जब होगी मैं इसकी हत्या कर दूंगा और इसे मार दूंगा। लेकिन भाई और बहनों, एक बात सोचने की बात है कि पतरस जो था जेल में था और दो सैनिक उसके पास ही थे और वो दो सैनिकों के बीच में सो रहा था। बाहर रखवाली करने के लिए कई सैनिक थे जो कि अपना भाला और तलवार पकड़े हुए थे और पतरस जेल में था और बेड़ियों में था और वो आराम कर रहा था और गहरी नींद में सो रहा था। लेकिन कलीसिया पतरस के लिए प्रार्थना कर रही थी बैठ के कि प्रभु जी पतरस की सहायता करो। रात भर लोग पतरस के लिए प्रार्थना कर रहे थे, लेकिन वहीं पे जेल पे एक अच्छी एक चमक हुई, रोशनी आई और वहाँ पे स्वर्गदूत प्रकट हुआ। जब स्वर्गदूत प्रकट हुआ और उसने पतरस को उठाया कि पतरस उठ, लेकिन पतरस नहीं उठा। पतरस तो गहरी नींद में सो रहा था। फिर पतरस की पसरी के ऊपर पर स्वर्गदूत ने मार के उसे उठाया और पतरस से कहा, उठ और अपने जूते पहन ले। जो उसके लोहे के जो जंजीरें थी वो आराम से खुल जाती हैं अपने आप और कुछ भी कोई भी आवाज़ नहीं होती है। लेकिन स्वर्गदूत सबके बीच में से आया और उसे वहाँ से पतरस को लेके चले गया। पतरस को स्वर्गदूत ने आके कहा कि अपने कपड़े पहन ले, जूते पहन ले, कमर कस ले, तुझे अभी बहुत सारे काम करने हैं। और पतरस और स्वर्गदूत जो है आराम से सबके सामने, सैनिकों के बीच में से सबके सामने आराम से पतरस को स्वर्गदूत लेके चले गया। जो बड़ा गेट लोहे का बना था वो भी अपने आप पतरस के लिए खुल गया और पतरस और स्वर्गदूत दोनों के दोनों मिलके चले गए। लेकिन पतरस ये सोच रहा था कि शायद मैं गहरी नींद में हूँ और सपने को देख रहा हूँ। लेकिन थोड़ी ही देर में जब पतरस बाहर आ गया और स्वर्गदूत वहाँ से चले गया, फिर पतरस ने सोचा कि पतरस को तब पता चला कि परमेश्वर ने मेरे बचाने के लिए अपने स्वर्गदूत को भेजा है। हे भाई और बहनों, परमेश्वर के लोगों के साथ हमेशा यही होता आया है। परमेश्वर के साथ, परमेश्वर के लोगों के साथ जैसा कि पतरस के साथ हुआ वैसा ही होता आया है। लोगों को जो परमेश्वर का सच्चा काम करते हैं, परमेश्वर के सुसमाचार को सुनाते हैं और परमेश्वर के सुसमाचार को फैलाते हैं और जाके घर घर जाके ट्रैक्स बांटते हैं, सुसमाचार सुनाते हैं, गलियों में जाके, घरों में जाके, मोर्चों में जाके परमेश्वर का जब लोग संदेश सुनाते हैं और जब लोग उस संदेश को मानते हैं और उसके पर विश्वास करते हैं, प्रभु यीशु मसीह में आते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, नया जन्म पाते हैं, लोग बदल जाते हैं, पर उनके शत्रु कई लोग बन जाते हैं। हे भाई और बहनों, ऐसा ही परमेश्वर के काम करने वाले हर एक दास के साथ ऐसा ही होता है, जो सच्चाई के साथ परमेश्वर का सुसमाचार को सुनाता है, बांटता है, दुख उठाता है, उसे हमेशा लोग उनके खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते हैं। कभी-कभी लोग चर्चों के खिलाफ हो जाते हैं, यहाँ पे चर्च नहीं होना चाहिए था, यहाँ से चर्च को निकाल के कहीं और फिर यहाँ और बना लो, यहाँ तो बनाए हुए चर्चों को तोड़ा जाता है, या तो जो कलीसिया के चलाने वाले उसके चरवाहे होते हैं उन्हें सताया जाता है और उनके बारे में गलत बातें बोल के उनसे उन्हें बदनाम किया जाता है और लोगों के सामने उन्हें सभाओं में खड़ा किया जाता है। और कई लोगों को सुसमाचार सुनाते हैं मगर कई लोगों को जो है जेल में डाला जाता है, बिना कसूर नहीं होता है, लेकिन उनके पर ग-, झूठी गवाहियाँ पेश करके उन्हें जेलों में डाला जाता है, सताया जाता है, कोड़े मारे जाते हैं और फिर उन्हें लोगों के सामने बदनाम किया जाता है। हे भाई और बहनों, अगर आपके साथ ये सब हो रहा है तो कहिए परमेश्वर की महिमा हो, क्योंकि परमेश्वर ने आपको अपने काम के लिए चुना है। परमेश्वर ने अपने काम के लिए आपको चित लेके, चित, चित लगा के और नाम लेके उसने आपको बुलाया है मेरे काम करने के लिए और मेरे लिए, मतलब प्रभु यीशु मसीह के लिए दुख उठाने के लिए। पहले पतरस जब प्रभु यीशु मसीह जिंदा था, जब प्र-, प्रभु यीशु मसीह के साथ रहता था, तब पतरस ने कुछ जोश नहीं दिखाया कभी भी। लेकिन पर प्रभु यीशु मसीह ने उसने कहा कि तीन बार तू मेरा इनकार करेगा। जब प्रभु यीशु मसीह का इनकार पतरस ने तीन बार किया, तब उसे पता चला कि प्रभु यीशु मसीह ने जो उसके बारे में भविष्यवाणी की थी वो एकदम सच्ची है। पर पतरस का जीवन जो था पहले ढीला था, प्रभु यीशु मसीह के साथ था, जो कुछ भी काम था प्रभु यीशु मसीह करते थे, ये सब देखते रहता था। लेकिन जब प्रभु यीशु मसीह के ऊपर उसने विश्वास किया और वो पवित्र आत्मा से भर गया, उसने पर प्रभु यीशु मसीह का जो छोड़ा हुआ काम था, अधूरा काम था, उसने अपने ऊपर लिया और उस काम को उसने आगे बढ़ाया और लोगों को सुसमाचार सुनाया। लोगों को सुसमाचार सुना के प्रभु यीशु मसीह के पीछे लेके आया, लोगों को लोगों को कलीसिया के लिए तैयार किया, उसने लोगों को चरवाहा बनाया। प्रभु यीशु मसीह सच्चा परमेश्वर है, वही परमेश्वर का सच्चा पुत्र प्रभु यीशु मसीह है। उसी के द्वारा हमें उद्धार मिलता है, उसी के खून के द्वारा हमें मुक्ति मिलती है करके जब प्रभु यीशु मसीह ने लोगों, जब पतरस ने इस वचन को सुना के लोगों को अपनी ओर किया, परमेश्वर की ओर फिराया, तो लोगों के बीच में डर फैल गया। वहाँ के राजा के बीच में अगर पतरस यहीं रहा तो ये सारे यहूदियों को, ये सारे देश को जो है बदल देगा, सारी जगह पे प्रभु यीशु मसीह का नाम ऊंचा हो जाएगा। इसलिए उन लोगों ने योजना बनाई कि पतरस को पकड़ लेते हैं और पतरस को जेल में डाल देते हैं, और पतरस को जेल में डालने के बाद में दूसरे दिन जो है उसे सबके सामने फांसी चढ़ा देते हैं, या तो हत्या कर देंगे या तो उसे मार देंगे। हे भाई और बहनों, पतरस को इसीलिए पकड़ा गया था ताकि दूसरे दिन उसे मार डाला जाए, लोगों के सामने उसे खड़ा करके पत्थरवार किया जाए, या तो उसका सर अलग किया जाए, या तो उसे फांसी पे लटकाया जाए। हे भाई और बहनों, मुश्किल की घड़ी थी पतरस के लिए। पतरस के साथ कोई नहीं था। पतरस को जेल में पकड़ के लेके जाया गया था और पतरस के, पतरस को बेड़ियों में डाला गया था। लोहे की बेड़ियां थी जो कि कभी भी नहीं टूटने वाली थी। पैरों में थी, हाथों में थी, और जहां अंदर सलाखों के अंदर भी दो सिपाही थे, दो सिपाही बाहर थे, गेटों के पास भी सिपाही थे, उसका कोई बचने का चांस ही नहीं था। और ऐसी ही टेंशन में पर पतरस कोई भी सोच में नहीं था और उसने ये नहीं सोचा कि अब मैं पकड़ा गया हूँ, अब शायद मुझे मार दिया जाएगा या मुझे क्या किया जाएगा, उसे खुद भी नहीं पता था। लेकिन उसने कुछ भी नहीं सोचा, उसने सिर्फ आराम किया। आराम करके गहरी नींद में पतरस जेल में सो रहा था। जब उसे जेल में डाला गया था और उसे पता था कि सुबह मुझे मार दिया जाएगा, मगर वो आराम से सो रहा था। हे भाई और बहनों, हमारे जीवनों में कैसा होता है और हम कैसे विश्वास करते हैं, हमारा विश्वास कैसा है? जब हमें लोग सभाओं में सौंपते हैं, जब हमें जेलों में डाला जाता है, जब हमारे भी हमारे खिलाफ लोग षड्यंत्र करते हैं, जब हमारे बारे में झूठी गवाहियां करते हैं, झूठी गवाही देके हमें जेल में डाल देते हैं, तो हम क्या करते हैं? सिंपल सी बात है, हम लोगों को तो रात में नींद ही नहीं आएगी, पता नहीं अब सुबह क्या होगा मेरे साथ, शायद मुझे मार देंगे, शायद मुझे मार देंगे, शायद कोड़े मारेंगे, शायद फांसी पे लटका देंगे या मेरा सर काट देंगे। यही सोचते रहते हैं कई लोग जब उन्हें कष्ट और दुख आता है लोगों के द्वारा, जब परमेश्वर का काम करते रहते हैं। हे भाई और बहनों, आज का वचन परमेश्वर हमसे बात कर रहा है कि पतरस के विश्वास को देखिए। जब वो जेल में था, संकट में था, सुबह उसकी हत्या होने वाली थी, लेकिन वो गहरी नींद में सोया हुआ था। हे भाई और बहनों, दुख और मुसीबत में जब हमारे बीच में आती है, परमेश्वर के लोगों को जब आके मुसीबतें घेर लेती हैं, जब परमेश्वर के लोगों को सताया जाता है, जब परमेश्वर के लोगों को फंसाया जाता है, जब परमेश्वर के लोगों को गलियों से मार के बाहर निकाला जाता है, क्या आप भी ये सब जब सहते हो दुख को, क्या आप भी आराम से सो पाते हो पतरस के जैसा सब कुछ छोड़ छाड़ के? हे भाई और बहनों, पतरस ने विश्वास किया कि परमेश्वर मेरे साथ है, चाहे मुझे मारो या कुछ भी करो, लेकिन परमेश्वर मेरे साथ है। अगर मुझे छोड़ दोगे तो मैं सिर्फ सुसमाचार ही सुनाऊंगा। कई लोग ऐसे ही विश्वासी होते हैं, जब दुख और तकलीफों में आ जाते हैं, परमेश्वर का सुसमाचार सुनाना बंद कर देते हैं, माफ़ी भी मांग लेते हैं, आइंदा के बाद मैं परमेश्वर का नाम नहीं लूँगा, परमेश्वर का सुसमाचार नहीं सुनाऊंगा, मुझे माफ़ कर दीजिए, आइंदा के बाद मैं कभी भी कोई कलीसिया में नहीं जाऊंगा, प्रार्थना नहीं करूंगा, किसी सभा में नहीं जाऊंगा, कुछ भी नहीं करूंगा, प्रभु यीशु मसीह का नाम भी नहीं लूंगा। कई लोग डर के मारे कहीं मुझे मार ना दे, कहीं मुझे फांसी पे लटका ना दे, कहीं मुझे जेल पे ना डाला जाए, कहीं लोग मुझे बदनाम ना कर दें करके परमेश्वर का काम डर के कई लोग मौत के डर से परमेश्वर के काम को छोड़ के पीछे हो चुके हैं। आज परमेश्वर उन सब से बात कर रहा है और उन सबको अपने पास बुला रहा है। हे मेरे बेटे, हे मेरे बेटी, पतरस को एक बार याद करो जब उसे जेल में डाला गया था, दूसरे दिन उसकी हत्या होने वाली थी, लेकिन वो पतरस गहरी नींद में सोया हुआ था। उसे कोई डर नहीं था, उसे किसी की चिंता नहीं थी, उसे सिर्फ आराम कर रहा था। हे भाई और बहनों, अगर आप भी परमेश्वर के सुसमाचार के लिए दुख और कष्ट उठा रहे हैं तो भाई और बहनों, आप भी चिंता मत कीजिए, आप भी डरिए मत, क्योंकि परमेश्वर आपके साथ है करके विश्वास कीजिए। जब कलीसिया पतरस के लिए प्रार्थना कर रही थी, तब परमेश्वर का एक स्वर्गदूत आया और परमेश्वर के स्वर्गदूत ऐसा नहीं आया, कोई योजना बना के नहीं आया, किसी को डरा के नहीं आया, वो सबके सामने आया और ऑटोमेटिक दरवाजे खुल गए, जेलें टूट गई, जेलों के दरवाजे भी खुल गए और जो सिपाही जो वहाँ पे थे उन्हें किसी को दिखाई नहीं दिया। उनके सामने स्वर्गदूत आया और आके पतरस को उठाया कि पतरस उठ। मगर पतरस तो परमेश्वर के ऊपर विश्वास करके गहरी नींद में सोया है और पतरस आके, पतरस को स्वर्गदूत आके उठा रहे हैं, उसकी पसरी के ऊपर मार के, उठ पतरस। और पतरस उठता है। पतरस की जंजीरें जो है अपने आप खुल जाती हैं। पतरस के जो पैरों में जंजीरें थीं वो भी अपने आप खुल गई। पर स्वर्गदूत पतरस से कह रहा है कि पतरस चप्पल पहन ले, कमर बांध ले, कपड़े पहन ले, तुझे अभी बहुत काम करना है परमेश्वर का, चल बाहर चलें। तब परमेश्वर का स्वर्गदूत पतरस को लेके बाहर चले गया और उसे जाके गली में बाहर करके स्वर्गदूत अपनी जगह पे वापस चले गया। हे भाई और बहनों, जब परमेश्वर का सच्चा काम करते हैं, जब परमेश्वर के ऊपर सच्चा विश्वास करते हैं, तो परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को हमारे लिए भेजता है। हे भाई और बहनों, जो सुसमाचार को सुनाते हैं, जो दुख और तकलीफों को उठाते हैं, जो कई लोग बदनाम हो जाते हैं, कई लोगों को फंसाया जाता है, तो भाई और बहनों चिंता मत कीजिए कि आपके साथ कल क्या होगा। चिंता मत कीजिए कि परमेश्वर ने शायद मुझे छोड़ दिया है, लेकिन परमेश्वर आपकी चिंता करते हैं, वो आपके लिए भी स्वर्गदूतों को भेजेंगे आपको वहां से छुड़ाने के लिए। पतरस के लिए भी कोई मार्ग नहीं था। पतरस के लिए लोगों ने सोचा था, पतरस ने भी सोचा था कि मेरे लिए अब कोई मार्ग नहीं है, अब तो मैं जेल में बंद हूँ, कैदियों क्या जेल, जेल में बंद हूँ और सैनिक मेरे चारों तरफ है और मेरे बेड़ियाँ बनी हुई हैं। हे भाई और बहनों, बेड़ियों से, सैनिकों से, सबसे छुड़ाया परमेश्वर ने अपने स्वर्गदूत को भेज के। हे भाई और बहनों, आज इस वचन के ऊपर हमें विश्वास करना होगा। जो दुख और तकलीफों में रह के परमेश्वर का सुसमाचार सुना रहे हैं, जो परमेश्वर के चुने हुए दास हैं, उन सबसे परमेश्वर कह रहा है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं अपने स्वर्गदूतों को तुम्हारे लिए भेजूंगा। जब आप सुसमाचार सुनाते हो, जब आप किसी को प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताते हो, जब प्रभु यीशु मसीह का चेला आप बनाते हो किसी को, तो आप छोटा मोटा काम नहीं कर रहे हो भाई और बहनों, आप परमेश्वर का स्वर्ग का काम कर रहे हो, यानी कि प्रभु यीशु मसीह का काम कर रहे हो। जब प्रभु यीशु मसीह का काम आप करोगे तो परमेश्वर आपका काम करेंगे और आपके जो राहों में जो रोड़े हैं वो निकालने के लिए स्वर्गदूतों को आपके लिए भी परमेश्वर भेजेंगे। हे भाई और बहनों, जब पतरस गया वहाँ पे जहाँ पे उसके लिए प्रार्थना की जा रही थी, उसने दरवाज़ा खटखटाया, पर लोगों ने विश्वास नहीं किया। उन लोगों ने कहा पतरस नहीं, पतरस का दूत होगा। हे भाई और बहनों, वो लोगों को भी विश्वास नहीं था कि पतरस जेल में से कैसा छूट सकता है। परमेश्वर ज-, प-, प-, पतरस जेल में है, बेड़ियों में है, अब उसे कोई नहीं छुड़ा सकता। वो लोगों ने भी विश्वास किया था, लेकिन स्वर्गदूत ने उसे बाहर निकाला पतरस को, ताकि वो जाके बाहर सुसमाचार को सुना पाए। जब उन लोगों ने खिड़की से देखा तब विश्वास किया और तब उन लोगों ने माना कि ये पतरस है। पतरस ने वहां जाके पूरा हाल दिखा, हाल बताया कि मैं सो रहा था, लेकिन परमेश्वर के दूत ने आके मुझे बचाया। मुझे इसलिए बचाया ताकि मैं उसका काम करूं। पतरस को परमेश्वर ने इसलिए नहीं बचाया था कि जाके अपने लिए जीवन जिए या ऐश करे या आराम करे या मेरे लिए बहुत काम कर लिया है। परमेश्वर ने पतरस को इसलिए बचाया था ताकि वो जाके उसका सुसमाचार को सुनाए और लोगों को अपना चेला बनाए, प्रभु यीशु मसीह का नाम को और भी ज़्यादा फैलाए। हे भाई और बहनों, आप और मैं अगर मुसीबत में हैं तो परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमसे बात कर रहा है। अगर कोई दुख और तकलीफों में रह के वचन को छोड़ दे रहा है, सुसमाचार को छोड़ दे रहा है, तो आप डरिए मत, परमेश्वर आपके साथ है। उस परमेश्वर ने जो स्वर्गदूतों को भेजता है वो हमारे लिए होता है। परमेश्वर के दासों के लिए परमेश्वर रक्षा करता है अपने स्वर्गदूतों को भेज के। वो तो तेरी कोई भी विपत्ति तेरे घर पर ना आएगी करके वचन में लिखा हुआ है। भ-, भजन संहिता 91 और उसका 10 में लिखा है, कोई विपत्ति तुझ पर ना पड़ेगी, कोई दुख तेरे डेरे के निकट नहीं आएगा। वह तो अपने दूतों को आज्ञा देगा और वह जहाँ कहीं तू जाएगा वहाँ वो तेरी रक्षा करेंगे। हे भाई और बहनों, इस वचन को परमेश्वर ने पूरा किया पतरस को बचा के। लेकिन शर्त यह है कि हमें परमेश्वर के सुसमाचार के ऊपर विश्वास करना होगा, उसके वचन के ऊपर विश्वास करना होगा और उसके काम को नहीं रोकना है, किसी से भी नहीं डरना है। पतरस भी गहरी नींद में सो गया था, वो नहीं डरा था अपनी मौत से कि लोग उसे फंसाएं या जंजीरों में बांधे या कैदियों के बीच में, सैनिकों के बीच में था, लेकिन फिर भी वो परमेश्वर के ऊपर विश्वास करता था। अगर आप भी परमेश्वर के ऊपर विश्वास करते हैं, आप सोच रहे हैं कि मुझे अब कोई नहीं निकाल सकता है, या कोई परमेश्वर का दास ये सोच रहा है कि परमेश्वर का काम मैं अब छोड़ दूंगा, तो परमेश्वर इस वचन के द्वारा आपसे बात कर रहे हैं और कह रहे हैं, मुझ पर विश्वास कर, जैसा पतरस को मैंने बचाया था वही परमेश्वर मैं हूँ। वही परमेश्वर जो है आज हमारा परमेश्वर है, वही स्वर्गदूत आके हमें भी इस मुसीबत से निकालेगा और बाहर लेके चले जाएगा। अगर परमेश्वर इस वचन के द्वारा आपसे बात करता है तो प्रार्थना कीजिए, घुटनों के बल आइए, प्रार्थना कीजिए। प्रभु जी, मैंने आपका सुसमाचार को सुनाया, पर जब सुसमाचार सुनाया तो बहुत सारे लोग मेरे खिलाफ हो गए, मुझे जेल में डाला गया, मारा गया, बदनाम किया गया, बाहर निकाला गया, लेकिन मैंने आपके काम को छोड़ दिया। मुझे दया करके क्षमा करें, मैं लोगों से डर गया था। मुझे पतरस के जैसा विश्वास दें, पतरस के जैसा आगे बढ़ाएं मुझे। पतरस ने जैसा विश्वास किया परमेश्वर के ऊपर, निडर होके वो सोया रहा, मैं भी निडर होके परमेश्वर के साथ जुड़ा रहूँगा। आपके स्वर्गदूत मेरी रखवाली करेंगे करके मैं विश्वास करता हूं करके अगर ये प्रार्थना आप करेंगे तो परमेश्वर आपके साथ है। परमेश्वर आपको इस वचन से आशीष करे, परमेश्वर आपको पतरस के जैसा विश्वास दे, परमेश्वर आपको ऐसा विश्वास दे कि मुसीबत के समय में भी परमेश्वर मेरे साथ है करके ऐसा सोचें और ऐसा ही आप परमेश्वर के ऊपर विश्वास रखें। परमेश्वर इस वचन से आपको आशीष करे। God bless you all.